हेलो गाईज, विल्कम बैग तो मैं टूट चैनल यसकी मिशडी और वे आप सक्सेच मैं हूँ आपका एजुकेटर सियो मिश्रा मेरे प्यारे बच्चो इसमें हम लोग पढ़ेंगे नौ लैमार्क बाद जो कि क्लास 12 बायलोजी का हमारा है चैप्टर नमबर 7 कुछ बैग्यानीक थे जो कि लैमार्क बाद को सही माना और इसके बच्च में बहुत सारे प्रमार भी प्रस्तुत किये थे और उन्ही जो हमारे प्रमार प्रस्तुत किये गए थे उन्हीं हर एक प्रमाड़ों के बारे में जानेंगे तो पहला हमारा था वो था हमारा कि समनर का प्रयोग किसका था कि समनर का प्रयोग कि पहला क्या था हमारा समनर का प्रयोग सुत्तो सम्नर ने क्या किया कि चूहों को 20 से 30 सेल्सियस ताप पर पाला जिसके प्रडाम सरूप उनका सहीर और पूँच और पिछली टागे क्या हो गई लंबी हो गई और यह उपारजी लक्षड उनके पीढ़ी दर पीढ़ी अस्था नांतरित हो गया जो कि हमारा सम्नर प्रयोग कहलाता है इसमें क्या लिखे देंगे सम्नर ने सफेद चूहों को 20 सेल्सियस तथा 30 डिगरी सेल्सियस पर पाला पर पाला जिसके परिडाम सरूप सरूप उनका सरीर उनका सरीर पूँच तथा पिछली टांगे लंबी हो गएं पिछली टांगे क्या हो गई लंबी हो गईं और यह उपार्जित लक्षण लक्षण उनमें पीधी दर पीधी पीधी दर पीधी अस्थानांतरित अस्थानांतरित होता गया ओकी इसको कते हम लोग नव लेमार्क वाद अगला हमारा मैकडूगल का प्रियोग दूसरा किसका था हमारा हो था मैकडूगल का प्रियोग मैकडूगल का प्रियोग तो मैकडूगल ने 44 पीधी तक सफेच चूहों को पानी में तेढ़ी मेड़ी रास्ते से निकालने का क्या दिया हमारा प्रिच्छ दिया और उन्होंने पाया कि सुरू में चूहों को काफी प्रिच्छ देना परता था लेकिन धिरे धिरे पीधी दर पीधी इनका जो प्रिच्छ था क्या हो गया कम होता गया तो इसमें क्या लिखेंगे मैग डूगल मैग डूगल ने चवालिस पेड़ियों तक सफेद चूहों को पानी में तेड़े मेड़े रास्ते से निकलने का प्रसिच्छड दिया उन्होंने पाया की सुरू में चूहे चूहों को काफी प्रसिच्छड देना पड़ता था देना पड़ता था लेकिन बाद में प्रसिच्छड प्रसिच्छड समय कम हो गया ठीक न यह हमारा था अगला हमारा था कैमरर का प्रियूग किसका प्रियूग था हमारा कैमरर का प्रियूग चल देख लेते हैं हमारा अगला हिट डालेंगे कैमरर का प्रियूग तीसरा प्रियूग किसका था हमारा तो तीसरा आपका था प्रियूग अगर केमरार का प्रियोग देखें तो 1924 में केमरार ने कुछ सैलामेंडर को काले वातावर्ण में रखा जो सैलामेंडर थे उनको क्या किया वातावर्ण में रखा और कुछ को पीले वातावर्ण में रखा और कुछ वर्षतों बात देखा कि जो सैलामेंडर के शरीर पर काल धब्बे और पीले वातान में रखे गए सिलामेंडर में पीले धब्बे पाए गए और वह गुण उनके संतान में क्या होते गए हमारे वनसागत होते गए तो लिखेंगे कि 1924 में कैमरा ने कुछ कि सैलामेंडर को काले वाता वरण में रखा तथा कुछ को पीले वाता वरण में रखा कुछ वर्सो बाद काले वाता वरण वरण में रखे सैलामेंडर की शरीर पर काले धब्बे तथा पीले वाता वरण में रखे गएं सैलामेंडर में पीले धब्बे पाए गएं और यह गुड उनकी संतानों में वनसागत भी हुएं संतानों में वनसागत भी हुएं ठीक है न यह हमारा था नो लैमार्क वाद अगला आपका आता है डार्वीन वाद क्या था हमारा डार्वीन वाद तो इचले हेडिंग डाले लैमार्ग वाद हम आपको पढ़ा चुके थे और अब हम लोग जानेंगे किसके बारे मेरे पैरवच्चो डार्विन वाद के बारे में हमारा डार्विन वाद क्या होता है तो इसको समझने के लिए आमको सबसे पहले क्या बनाने पड़ीगी? एक प्यार इसी हेडिंग मैं दारविन वाद ओके? दारविन वाद होता क्या है? तो दो अंग्रेज वैञ्यानिक थे, एक थे हमारे ओलफृड रसैल वैलेस, तथा एक थे हमारे चार्ल्स रोबर्ट डार्विन ने स्वतंत रूप से जातियों कि उत्पत्ती पर समान निस्कर्श निकाला और एक परिकल्पना प्रस्तुत किये जिसे डार्विन वाद कहती हैं कि डारेन वाद को कितने बैग्यानिकों दिया था दो बैग्यानिकों ने दिया था कौन-कौन से एक हमारे थे एलफरिड रसायल वैलेस और दूसरे हमारे कौन थे चार्ल्स रॉबर्ट डार्वीन तो है अपक्या लिखेंगे यहां लिखेंगे कि दो अंग्रेज वैग्यानिक अलफरिड रसायल वैलेस तथा चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन ने स्वतन्त रूप से रूप से जातियों की उत्पत्ति पर समान निस्कर्ष निकाला तथा परिकल्पना प्रस्तुत की जिसे डार्विन वाद कहा जाता है जिसे क्या कहा जाता है तुसी को हम लोग डार्विन बात का नाम दिए हैं अब आता हमारा अगर डार्विन बात का संचिप्त अगर हम लोग इनका वो देखें तो जो राबर्ट डार्विन का जन्म किसन हुआ था तो थोड़ा से लिए लिए ना क्या लिखेंगे हम लोग चार्ल्ज राबर्ट डार्विन का जन्म का जन्म का हुआ था तो बारा फर्वरी बारा फर्वरी सन अठारा सनो कु श्रूस बरी इंग्लेंड में हुआ था ठीक ना इनका जन्म कहां पर हुआ था तो यही पर हुआ था अगला आता है हमारा कि डार्मिन वाद या प्रक्ति सिध्धान्त के वाद का वो तो थोड़ा विस्तारिक रूम में जानते हैं कि डार्मिन वाद हमारा क्या होता है तो इनकी क्या-क्या थी डार्मिन वाद के उसमें तो बहुत सारे थे ठीक है न कि डार्मिन वाद में जैसे दीखा गया कि जो हमा के लिए सबसे अधिक अनकूलित होती हैं सरच्छित हो जाती हैं और वह जीव को क्या करता है कम अनकूलित होती है और नश्ट हो जाती है यानि कि हम बात कर सकते हैं कि जो डार्विन ने अपना सिधान दिया था वो यह कहा था कि वाता वरण में जीव वही जीवित रह सकते है है जो उसके अनपूलित हों और जो जीव कम अन्कूलित है वह क्या हो जाते हैं वाता वरं में क्या हो जाते हैं नश्ड़ हो जाते हैं टीक है न हंगिनए यह मारा क्या था डारिमांग का महत्तो था यह सब दार्विन वाद सिध्धान्थ हमारा क्या होता है तो डार्विन वाद सिध्धान्थ में डार्विन ने यह बताया कि जो जीवाता वरण में अनकूलित होते हैं वह जीव अपनी जीवन को यथा इस्थिती बनाये रखते हैं और जो जीव कम अनकूलित होते हैं वो क्या होते ह संख्या में तेजी से बढ़ जाने की प्रविति यानि कि हम रुका सकते हैं कि प्रतेग जीव में यह प्रविति होती है कि वह जनन द्वारा अपनी संख्या में अधिक से अधिक विर्द्धि करके लेकिन उसे उत्पन संताने भी जीवित नहीं रह पाती क्योंकि उनकी उत्पत्ति की संख्या जामती अनपाद में होती है जबकि रहने और खाने की जगह क्या होती है इसी लिए यदि सबसे धीमी गती से प्रजनन करने वाले जीव जो होते हैं वो प्रकित अंकुस न लगे तो पूरी प्रिथवी पर भोजन को क्या कर देगा समाप्त कर देगा यानि हमका सकते कोई भी जीव क्यों जो होता है प्रजनन की क्रिया करके वह तेजी के साथ ब्रिद्धी कर सकता है और जब तेजी के साथ ब्रिद्धी करेगा तो जायर सी बात है भोजन को क्या हो जाए अब यह सिमान्त कारक क्या होता है तो प्रत्यक जात करोगने के लिए कुछ बाधक होते हैं जिससे उसकी संख्या सीमित होती है और उसे हम लोग क्या करते हैं सीमान्त कारक करते हैं जैसे की सीमित भोज सामग्री पले सीमित भोजय सामगरी यानि कि प्रतेक जाज करोगने के लिए कुछ बादक कारक होते हैं जिसे हम लोग क्या करते हैं सीमांत कारक करते हैं ताकि उनकी जो संक्यार है सीमित हो जाए जैसे कि सीमित भोज्य सामगरी अब देखेंगे जनसंख्या जो होता है भोज्य सामगरी की कमी के कांड सीमित हो जाती है अगर भोजन नहीं रहेगा तो जाहिर सी बात है वो विना खाय मर जाएंगे एक बात ध्यान देजेगा दूसरा क्या होता है हमारे परभच्ची जन्तु अब परभच्ची जन्तु क्या होते हैं कुछ जन्तु ऐसे होते हैं जो कि अफ्रिका के जंगलों में यदि सेर खत्म कर दिया जाए तो जिब्रा की जो जनसंख्या होगी इतनी बढ़ जाएगी कि वहाँ पर भोजन की सामगर क्या हो जाएगी घट जाएगी इसलिए कुछ पर भच्ची जनत होते हैं जैसे कि हमारे जो कि जन संख्या पर अंकुस लगाते हैं जैसे कि हमारे सेर जिब्रा या फिर अनकिसी जानों को मार मार करते पर रहते हैं जगलों में खाती रहते हैं महारे तीसरा वता है रोग क्या होता आप जानते हैं कि 주üler में मदल्लब ज्यादा ज्यादा व्रद्दी होते हैं तो महामारी फ्हलीअ कि उनके पास भोजन नहीं रहेंगी कपे नहीं पैसे नहीं रहेंगे तो क्या हो जाएगा वहार कहीं न कहीं कि जन संख्यां प्रिध्धि जरूर आएगे चोथी क्या होती है कि अस्थान अब जब आपके पास अस्थान है ही नहीं तो आप थोई ना बच्चे को पैदा करेंगे प्ल्कुल भी नहीं करेंगे और फिलाश वाली क्या होती है प्राक्रतिक आपदाएं प्राक्रतिक आपदाएं देखते हैं जैसे कि अभी आ गया तुफान आ गया बोंडर आ गया तो ये प्राक्रतिक आपदाओं के कारण भी बहुत से जीव की क्या हो जाती है मृत्तु हो जाती है ओके यह याद रखीग अब चले तीसरा हमारा आता है पॉइंट में राइमवासिधान में जीवन के लिए संघर्ष जीवन के लिए संघर्स जीवन के लिए संघर्स का मतलब क्या है प्रतेक प्रजात की पीड़ी दर पीड़ी अधिक से अधिक व्यश्टी करने की प्रवित्ती होती है जो उप्रोगत दिये गए सिमात कारकों से सीमित हो जाती जैसे कि खाना साती अस्थान आदी ठीक है न और इसी प्रक्रिय को डारिन ने जीवन के लिए संघर्स का कि बहुत सारे जीव क्या होते हैं कि संघर्सों के लिए अस्थान के लिए रोग के लिए परवच्ची जंतों बचने के लिए अपने आपको जीवन के बचाने के लिए क्या करते हैं संघर्स करते हैं तो क्या होती है जीवन संघर्स अगली होती है विभिन्यतायं, क्या होती हमारी विभिन्यतायं, विभिन्यतायं और विभिन्यतायं में यानि कि दो जीव कभी भी एक जैसे नहीं हो सकती, यानि कि अगर देखा जाये तो जो माता पिता होते हैं उनके दो संताने क्या समान हो सकती है क्या नहीं हो सकती और इसलिए उसको सबसे अलग बनाती यानि प्रत्यक जीव में क्या पाए जाती है विभिनताएं पाए जाती है अगला आती है हमारी पांचवा वा आती हमारी जात की उत्पत्ति नई जात को ने कि वाता वण को नियंतर परिवर्तित हब से जीऊ में उनके अनकूल रहने के लिए भीबिनतायं आ एक घटा होती है और धीड़े धीडिसर अपने पूरवस से इतने भीन हो कि वैज्ञानिक उन्हें नई जाद का अस्थान दे देते हैं नाम दे देते हैं तो नई जाद भी उत्पत्ती करती रहते हैं अगली हमारी आती है डार्विन वाद की आलोचना यह डार्विन वाद की आलोचना क्या है तो डार्विन वाद अंगोस के प्रारंभी विकास को न दार्विन वाद अंगो के प्रारंभिक विकास को नहीं समझाता है जो दार्विन वाद होता है वो अंगो के विकास के प्रारंभिक विकास को बिल्कुल भी नहीं समझाता है दूसरा क्या होता है? यह योग्यतम की उत्तर जीविता को ही समझाता है यह योग्यतम की उत्तर जीविता को तू समझाता है लेकिन योगितम की आगमन का डार्विन वाद से कोई संतुस जनक संतुस जनक इसपस्टि करण नहीं मिलता इसपस्टि करण नहीं मिलता है दूसरा आपके क्या हो जाएगा? तीसरा हो जाएगा कि डार्विन अंगो के नश्ट होने पर कोई इसपस्टि करण नहीं दे पाए डार्विन अंगों के नश्ट होने पर कोई इसपश्टी करण नहीं दे पाए ठीक है अगला है यहारा क्या है अगला आपका है कि जली जन्तु तथा इस्थली जन्तु से विकास नहीं समझा पाएं समझा पाएं नहीं समझा पाएं ठीक है न पाचवा हमारा क्या है पाचवा आपका है कि अवसेस अंगों को नहीं समझा पाएं यह अवसेस अंगों को भी नहीं समझा पाएं छाटवा क्या था प्रकतिवाद के लैंगिक वरण में नहीं कोई नर कोई चैन नहीं करता जबकि मादा आकरसक नर का चैन करती है यहाँ लिखेंगे प्रकति वाद के लैंगिक वरण में नर कोई चैन नहीं करता जबकि मादा आकरसक नर की चैन करती है चैन करती है यह जो पॉइंट है मेरे प्यार वच्चों इसको नोट कर लेजिए आपके डिमांड के अनुसार आपको बड़े बड़े आप वीडियो देना इस्टार्ट कर दिएंगे हैं सो चैनल पे नहीं हैं तो प्लीज चैन को सब्सक्राइब करिएगा बेल